नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूँ आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट कॉर्पोरेट एक्शन वाले स्टॉक्स, जो कि सेवेंथ अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक के लिए रहेगा, यानी पूरा कंप्लीट मंथ के लिए रहेगा, जहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं about dividend, split, bonus, buyback, right issue and result से रिलेटेड अपडेट को चेक करने वाले फ्रेंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जहां पर सबसे पहला चाहिए कि नेक्स्ट वीक आप हॉलीडेज है या नहीं है, तो नेक्स्ट वीक कोई भी हॉलीडे ऐसा नहीं है, देख सकते हैं seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh पूरा यहाँ पर वर्किंग डे है। एंड यहाँ पर देख सकते हैं ये एनएसई का छुट्टी का लिस्ट मैंने यहाँ पर यहाँ पर लगाया, उसको आप यहाँ से वैलिडेट कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग हर बार डिस्कशन करते हैं, जहाँ पर फ्रेंड पहला पॉइंट है वो आपका एक्सडेट क्या होता है। तो एक्सडेट वो डेट होता है जिस दिन स्टॉक जो रहता है स्टार्ट करती है trading without the benefit of corporate action, that is ex benefit is known as ex date. यानी कि अगर आप इस दिन शेयर को खरीद भी लीजिएगा तो आपको कॉर्पोरेट एक्शन का कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है वो आपका रिकॉर्डेड क्या होता है। तो रिकॉर्डेड वो डेट होता है जिस दिन कंपनी जो रहता है चेक करती है अपने रिकॉर्ड में, आइडेंटिफाई करती है eligible share holder for corporate action. Share holders holding the shares in the demat account on the recorded are eligible for corporate actions such as entitlement right shares, bonus shares, stock split, dividend. तो जो भी शेयर होल्डर्स रिकॉर्डेड तक शेयर को अपने डीमैट अकाउंट में रखेंगे उन्हें कॉर्पोरेट एक्शन का बेनिफिट मिलेगा। अब हम लोग पहला लिस्ट को बढ़ते हैं जहां पर रिजल्ट का लिस्ट है जो कि काफी लंबा है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए पहला नाम है वो आपका एशियन होटल्स, सेवन्थ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। Genomic Valley seventh October result है। Himalaya food international seventh October result and right issue का अपडेट आ सकता है। नेक्स्ट है पदम कॉटन यार्न, सेवन्थ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। सीमाई सेवन्थ अक्टूबर रिजल्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट लिस्ट, जहां पर देख सकते हैं नाम है वो आपका ओरोसिल स्मिथ, सेवन्थ अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट। श्रेणिक सेवन्थ अक्टूबर रिजल्ट है। हवा इंजीनियर्स एट्थ अक्टूबर को रिजल्ट है। इंटीग्रा स्विच एट्थ अक्टूबर को रिजल्ट है। एमराल्ड फाइनेंस एट अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। मूव करते हैं अगली लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका दर्शन और एट अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। गौतम जेम्स एट अक्टूबर को रिजल्ट है। ट्रांस, ट्रांसफॉर्मर रेक्टिफायर्स एट अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट। वीएलई गवर्नेंस एट अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट। नवकर कॉर्पोरेशन एट अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। मूव करते हैं अगली लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका लोटस चॉकलेट कंपनी, नाइन्थ अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट। रिटर्न टीएमटी नाइन्थ अक्टूबर को रिजल्ट है। क्रीटोसिकॉन नाइन्थ अक्टूबर को रिजल्ट है। जीटीपीएल हैथवे नाइन्थ अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। वेस्टर्न कैरियर्स नाइन्थ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। मूव करते हैं अगले लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका विविड मर्केंटाइल, नाइन्थ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। आरओ ज्वेल्स नाइन्थ अक्टूबर को रिजल्ट है। जीएम ब्रीवरीज टेंथ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। TCS Tata consultancy services tenth October को result and second interim dividend का कंपनी अनाउंसमेंट करने वाली है। टाटा एलेक्सी टेंथ अक्टूबर को कंपनी जो रहता है रिजल्ट अनाउंस करेगी। मूव करते हैं फ्रेंड अगली लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका IREDA, Indian renewable energy development agency, tenth October को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करेगी। हैथवे भवानी कैबलटेल टेंथ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करेगी। आनंद राठी वेल्थ टेंथ अक्टूबर को रिजल्ट एंड डिविडेंड दोनों का अनाउंसमेंट होगा। एनवी फुटवेयर टेंथ अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट होगा। अशोका मिडकास्ट टेंथ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। मूव करते हैं अगली लिस्ट को, जहां देख सकते हैं नाम है आपका डेन नेटवर्क्स, टेंथ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। इन्फो मीडिया प्रेस टेंथ अक्टूबर को कंपनी रिजल्ट अनाउंस करेगी। आर्केड डेवलपर्स टेंथ अक्टूबर को रिजल्ट अनाउंसमेंट है। आतिशय इलेवेंथ अक्टूबर को रिजल्ट अनाउंसमेंट है। प्लास्टिक लेंस इलेवेंथ अक्टूबर को रिजल्ट अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं अगले लिस्ट को, जहां देख सकते हैं पहला नाम है यूनिवर्सल आर्ट्स, इलेवेंथ अक्टूबर को रिजल्ट अनाउंसमेंट है। एंजल ब्रोकिंग फोर्टीन अक्टूबर, चौदह अक्टूबर को रिजल्ट अनाउंसमेंट है। प्रीमियर पॉलीफिल्म्स फोर्टीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट प्लस साथ में आपका स्टॉक स्प्लिट का भी अनाउंसमेंट होने वाला है। शेयर विभाजन को लेकर के अपडेट आएगा चौदह अक्टूबर को Premier Polyfilms. MRP agro fifteen October को रिजल्ट का announcement. HDFC life insurance fifteen October को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है आपका HDFC asset management company fifteen October result announcement. Bajaj auto sixteen October result announcement. Mphasis sixteen October result का अनाउंसमेंट है। SLS solution sixteen October result announcement. CRISIL की तरफ से सिक्सटीन अक्टूबर को रिजल्ट एंड साथ ही साथ डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट होने वाला है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका L N T technologies, L T T S है, सिक्सटीन अक्टूबर को रिजल्ट है एंड प्लस डिविडेंड का अनाउंसमेंट है। infosys सेवनटीन अक्टूबर को रिजल्ट प्लस डिविडेंड दोनों साथ में होगा, अनाउंसमेंट होगा। नेस्ले इंडिया सेवनटीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। विप्रो सेवनटीन अक्टूबर रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। सीएट की तरफ से सेवनटीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं अगले लिस्ट को, जहां देख सकते हैं नाम है आपका एमको एलिकॉन, यहाँ पर सेवनटीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। Mahindra EPC irrigation seventeen October result announcement. Polycab seventeen October को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। Poni sugar Erode eighteen October result announcement. K sols eighteen October result है एंड प्लस साथ में डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है ICICI Lombard general insurance eighteen October को रिजल्ट है एंड प्लस डिविडेंड का अनाउंसमेंट है। अमल एटीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। आशापुरी गोल्ड माइंस एटीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। HDFC bank nineteen October result announcement. Tech Mahindra nineteen October result announcement. Move करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर। एंड उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, पहली कंपनी जहां हम नाम देख सकते हैं वो आपका मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज एमसीएक्स, नाइनटीन अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। High energy batteries nineteen October result announcement. Swaraj engines twenty first October को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। Vinyl chemicals twenty first October result announcement. Sign DLM twenty first October को, इक्कीस अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है कोफोर्ज, बाईस अक्टूबर को रिजल्ट एंड डिविडेंड दोनों का साथ में अनाउंसमेंट होने वाला है। पर्सिस्टेंट सिस्टम बाईस अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट है। ASI industries twenty second October result announcement. Max financials twenty second October, बाईस October result announcement. Zensar technologies twenty second October quarterly result का अनाउंसमेंट होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है Ugro capital twenty second बाईस अक्टूबर को result announcement, ICICI Prudential life insurance company बाईस अक्टूबर को रिजल्ट अनाउंसमेंट है, Rane engine valves twenty third October तेईस October result announcement, Nuvoco Vistas corporation twenty third October result announcement, Navin fluorine twenty third October को रिजल्ट एंड डिविडेंड दोनों का साथ में अनाउंसमेंट होने वाला है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है KPIT technologies twenty third October को रिजल्ट का अनाउंसमेंट होगा। PNGS Gargi fashion twenty third October का result, Pidilite industries twenty third October result, J B lamination twenty fourth October को है रिजल्ट का announcement, Rani Madras twenty fourth October result announcement. Move करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम, पहला नाम है बीकाजी फूड्स है, यहाँ पर देख सकते हैं twenty fourth October result announcement, Castrol India twenty fourth October result है, Timex group twenty fourth October result है, साइन साइंट है twenty fourth October result announcement, United Breweries twenty fourth October result का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है आपका CSB bank twenty fourth October result है, Nippon life twenty fourth October result and dividend दोनों साथ में है, C I automotive twenty fourth October result है, Max India twenty fourth October result है, transport corporation twenty fourth October result का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है Apcotex industries twenty fourth October result, Novartis twenty five fifth October result है, Rane brake twenty fifth October result का अनाउंसमेंट है, Mahindra life space twenty fifth October result का announcement, Cholamandalam investment twenty fifth October result का अनाउंसमेंट। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है GM financials twenty fifth October result है, UTI asset management twenty fifth October result, Poonawalla Fincorp twenty fifth October result है, Atul twenty fifth October result, Max state twenty fifth October result. Move करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं पहला नाम है Simplex Mills twenty fifth October result का announcement, JSW steel twenty fifth October result का announcement, Mahindra holidays twenty fifth October result announcement, Simplex paper twenty fifth October result announcement and JK cement twenty six October result का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका ICICI bank twenty six October result announcement, Yes bank twenty six October result है, SBFC finance twenty six October result है, IDFC first bank twenty six October result, Anantraj twenty October quarterly result का अनाउंसमेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। नाम है जिलेट इंडिया ट्वेंटी अक्टूबर, अट्ठाईस अक्टूबर को रिजल्ट, लक्ष्मी मशीन अट्ठाईस अक्टूबर रिजल्ट है, LG Balkrishna twenty October result है, Vesuvius India twenty October quarterly result, TV Today network अट्ठाईस अक्टूबर क्वार्टरली रिजल्ट है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है computer age management CAMS twenty October, अट्ठाईस अक्टूबर को रिजल्ट एंड साथ में डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट होने वाला है। सिंप्लेक्स रियलिटी अट्ठाईस अक्टूबर को रिजल्ट है। Then Transcorp international twenty October, अट्ठाईस अक्टूबर को रिजल्ट का अनाउंसमेंट एंड ईसॉप्स है।
Marico twenty nine October quarterly result, R S software twenty nine October result and dividend दोनों साथ में, दोनों अनाउंसमेंट साथ में आने वाला अट्ठाईस ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर को आर एस सॉफ्टवेयर की तरफ से। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है Honeywell automation twenty nine October result announcement, Centrum capital thirtieth October quarterly result, तीस अक्टूबर को बाइकॉन, तीस अक्टूबर को क्वार्टरली रिजल्ट, सुनीता टूल्स तीस October half yearly result, Dabur India thirtieth October को रिजल्ट एंड डिविडेंड का अनाउंसमेंट दोनों साथ में होने वाला है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट, जहां पर देख सकते हैं नाम है आपका टीटीके प्रेस्टीज, तीस अक्टूबर को कंपनी की तरफ से रिजल्ट अनाउंसमेंट है and PNG hygiene and health तीस अक्टूबर को कंपनी की तरफ से रिजल्ट का अनाउंसमेंट होने वाला है। तो क्या कंप्लीट रिजल्ट का लिस्ट, कुछ भी अगर ऐसा ऐड होता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं हम लोग डिस्कशन करने वाले अबाउट डिविडेंड अपडेट को लेकर के, जहां पहली कंपनी जिसका नाम है कंपनी जुपिटर वैगन्स, डिविडेंड है वन रुपीज पर शेयर का, ex date recorded seventh October, CMP four ninety one का। नेक्स्ट है केपी एनर्जी, दस पैसे प्रति शेयर का डिविडेंड है, ex date recorded seventh October, CMP four seventy four का। नेक्स्ट है श्रद्धा प्राइम, बीस पैसे ट्वेंटी पैसा पर शेयर का डिविडेंड है, ex date recorded ninth October, CMP है देख सकते हैं 172 का। नेक्स्ट है blue cloud soft soft solution, rupees के टर्म में 0.02 रुपीस है, ex date recorded eleventh October, CMP 163 का। नेक्स्ट है एनआरबी बियरिंग्स, ढाई रुपये टू रुपीज फिफ्टी पैसा प्रति शेयर का डिविडेंड है, ex date recorded sixteen October, CMP 292 का। अब मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका vedanta लिमिटेड, यहाँ पर कंपनी डिविडेंड अनाउंसमेंट करने वाली है। मीटिंग का डेट जो फिक्स किया गया हुआ है एट अक्टूबर 2024 का, एग्जिट एंड रिकॉर्डेड सिक्सटीन अक्टूबर का है, सीएमपी 509 का। नेक्स्ट है गोपाल स्नैक्स, यहाँ देख सकते हैं डिविडेंड है और डिविडेंड अनाउंसमेंट होने वाला है। मीट, इसके लिए मीटिंग का डेट फिक्स किया गया फोर्टीन अक्टूबर को एंड डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट है बाईस अक्टूबर 2024 का, सीएमपी 398 का। नेक्स्ट है एसएल टेक्नोलॉजीज, यहाँ भी डिविडेंड अनाउंसमेंट होने वाला है, मीटिंग का डेट है फोर्टीन अक्टूबर को, ex date and recorded dividend का है बाईस अक्टूबर का, सीएमपी 1777 का। नेक्स्ट है ICICI Lombard general insurance company, यहाँ भी डिविडेंड का अनाउंसमेंट होने वाला है। मीटिंग का डेट एटीन अक्टूबर का है, यहाँ डिविडेंड का अनाउंसमेंट होगा। और देख सकते हैं डिविडेंड का रिकॉर्डेड नेक्स्ट डेट है twenty October, CMP two thousand one twenty seven का। नेक्स्ट है एशियन पेंट्स, यहाँ भी डिविडेंड का अनाउंसमेंट होने वाला है। मीटिंग का डेट ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर का है, ex date and recorded dividend का है thirty first October two thousand twenty four, CMP three thousand seventy two का। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां हमें टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में टीसीएस, जहां पर डिविडेंड अनाउंसमेंट होने वाला है। मीटिंग का डेट टेंथ अक्टूबर 2024 का, रिकॉर्डेड फॉर डिविडेंड है एटीन अक्टूबर, सीएमपी 4252 का। नेक्स्ट है केसॉल्स इंडिया, यहाँ पर डिविडेंड अनाउंसमेंट होने वाला है। मीटिंग का डेट जो फिक्स किया गया वो एटीन अक्टूबर 2024 का है, डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट है ट्वेंटी अक्टूबर का, सीएमपी 1017 का है। नेक्स्ट है क्रिसिल, यहाँ पर मीटिंग का डेट फिक्स किया गया सिक्सटीन अक्टूबर, यहाँ डिविडेंड अनाउंसमेंट होने वाला है। डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट थर्टी अक्टूबर का है, तीस अक्टूबर का है, सीएमपी 4399 का है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं बोनस स्प्लिट को लेकर के अपडेट जो आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, नाम है वो है आपका एबांस एंटरप्राइजेस, यहाँ स्टॉक स्प्लिट इवेंट होने वाला है, कॉर्पोरेट इवेंट स्टॉक स्प्लिट है, फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है, 10 से चेंज हो रहा है 2 में, यानी कि एक शेयर हो जाएगा पांच शेयर आपके डीमैट अकाउंट में, ex date and recorded fifteen October, CMP 178 का है। नेक्स्ट है क्रेडेंट ग्लोबल फाइनेंस, यहाँ पर जो फेस वैल्यू चेंज हो रही है, यहाँ भी कॉर्पोरेट इवेंट स्टॉक स्प्लिट है, फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है 2 में, यानी एक शेयर हो जाएगा पांच शेयर आपके डीमैट अकाउंट में, ex date and recorded fifteen October, CMP 143 का। नेक्स्ट है पॉन्डी ऑक्साइड्स एंड केमिकल, यहाँ पर भी कॉर्पोरेट इवेंट है, स्टॉक स्प्लिट, फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है 5 में, यानी कि एक शेयर हो जाएगा दो शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। एंड यहाँ पर ex date and recorded sixteen October का सीएमपी 1910 का है। नेक्स्ट है हमिंग बर्ड एजुकेशन, यहाँ पर कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट इवेंट है, स्टॉक स्प्लिट, फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है 1 में, यानी एक शेयर हो जाएगा 10 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। Ex date and recorded eighteen October का सीएमपी 991 का। नेक्स्ट है एचईजी लिमिटेड, यहाँ कॉर्पोरेट इवेंट है स्टॉक स्प्लिट, यानी कि जो शेयर आप होल्ड करें मल्टीपल शेयर में टूट जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है 2 में, देख सकते हैं, यानी कि इसका मतलब है एक शेयर हो जाएगा 5 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। Ex date and recorded eighteen October का सीएमपी 2355 का है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है आपका POCL एंटरप्राइजेस। यहाँ पर कॉर्पोरेट इवेंट स्टॉक स्प्लिट है, फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है, 10 से चेंज हो रहा है 2 में, यानी एक शेयर हो जाएगा 5 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। Ex date and recorded twenty fifth October का सीएमपी 766 का। नेक्स्ट है रजनीश रिटेल, यहाँ भी कॉर्पोरेट इवेंट स्टॉक स्प्लिट है, फेस वैल्यू 5 से चेंज हो रहा है 1 में, यानी कि एक शेयर हो जाएगा 5 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। Ex date and recorded eleventh October का सीएमपी सिक्सटी फाइव रुपीज फिफ्टी पैसा का। नेक्स्ट है न्यू लाइट अपैरल्स, यहाँ भी कॉर्पोरेट इवेंट स्टॉक स्प्लिट हो रहा है, फेस वैल्यू 10 से चेंज हो रहा है 1 में, यानी एक शेयर हो जाएगा 10 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। Ex date and recorded tenth October का है, सीएमपी 72 का है। नेक्स्ट है जिंदल सॉ, यहाँ पर कॉर्पोरेट इवेंट है स्टॉक स्प्लिट, फेस वैल्यू 2 से चेंज हो रहा है 1 में, 2 से 1 हो रहा है, यानी एक शेयर हो जाएगा 2 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। Ex date and recorded nineteen October का सीएमपी 726 का। नेक्स्ट है डॉक्टर रेड्डीज, यहाँ पर स्टॉक स्प्लिट की कॉर्पोरेट इवेंट है, फेस वैल्यू 5 से चेंज हो रहा है 1 में, यानी एक शेयर हो जाएगा 5 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। इसका रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया है 28 अक्टूबर का, भाव चल रहा है इसका सीएमपी 6632 का। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है आपका ग्रोवी इंडिया। यहाँ कॉर्पोरेट इवेंट है Bonus इशू, Bonus का रेशियो थ्री टू वन का है, यानी एक शेयर के बदले में 3 बोनसेस कंपनी इशू करेगी। आ, इसका रिकॉर्ड डेट ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर का सीएमपी 163 का। नेक्स्ट है NBCC India, bonus issue one two two का है, यानी कि दो शेयर के बदले में एक बोनस कंपनी इशू करेगी। Ex date and recorded seventh October का सीएमपी 169 का। नेक्स्ट है power make project, bonus issue, corporate event है Bonus इशू, Bonus का रेशियो वन टू वन का, यानी एक शेयर के बदले में एक बोनस कंपनी इशू करेगी। Ex date and recorded eighth October का सीएमपी 6244 का। सो नेक्स्ट कंपनी जिसका नाम है हरकुलिस हॉइस्ट, यहाँ पर कॉर्पोरेट इवेंट डिमर्जर हो रहा है। और यहाँ पर डिमर्जर में देखिए हो क्या रहा है कि हरकुलिस हॉइस्ट लिमिटेड जो एंड इंडेफ मैन्युफैक्चरिंग लिमिटेड दो कंपनी यहाँ पर अलग अलग हो जा रही है। एंड यहाँ पर अगर आपके पास हरकुलिस हॉइस्ट का एक शेयर है, उसके बदले में आपको इंडेफ मैन्युफैक्चरिंग लिमिटेड का आपको एक शेयर मिलेगा। वन इस टू वन का देखिए यहाँ पर रेशियो बताया जा रहा है। इसका ex date and recorded eleventh October का है, अभी इसका भाव चल रहा है 615 का। नेक्स्ट कंपनी सॉफ्टसॉल इंडिया, यहाँ भी कॉर्पोरेट इवेंट स्पिन ऑफ हो रहा है, यानी डिमर्जर हो रहा है। यहाँ पर ex date and recorded eleventh October का भाव है इसका 514 का। चलिए इसका रेशियो को जरा हम लोग चेक कर लेते हैं। सो देख सकते हैं यहाँ पे दो कंपनी है, एक है सॉफ्टसॉल लिमिटेड जिसको डिमर्ज कंपनी बोला जा रहा है, दूसरा जो अलग हो जा रही है, डिमर्ज हो रही है, वो है कोवैंस सॉफ्टसॉल लिमिटेड जो कि रिजल्टिंग कंपनी है। यहाँ पर होगा क्या कि अगर आपके पास एक शेयर डिमर्ज कंपनी का यानी सॉफ्टसॉल का एक शेयर का एक शेयर है, उसके बदले में कंपनी जो रहता है इशू करेगी आपको, देख सकते हैं issue and allot one equity share आपको मिलेगा किसका, सॉफ्टसॉल लिमिटेड, कोवेंस सॉफ्टसॉल लिमिटेड का आपको मिलेगा। एंड इसका रिकॉर्डेड ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया इलेवेंथ अक्टूबर 2024 का है। मूव करते हैं नेक्स्ट लिस्ट की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है वो आपका आईडीएफसी लिमिटेड। यहाँ जो कॉर्पोरेट इवेंट है अमालगमेशन यानी कि मर्जर हो रहा है, ex date and recorded tenth October का सीएमपी 109 का है। यहाँ पर हो क्या रहा है कि अगर आपके पास 100 इक्विटी शेयर्स आईडीएफसी लिमिटेड का है, उसके बदले में जो रहता है वो आपको मिलेगा हंड्रेड एंड फिफ्टी एक सौ पचपन इक्विटी शेयर्स आपको मिलेगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का मिलेगा। Hundred to hundred shares IDFC limited के बारे में एक सौ पचपन शेयर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का मिलेगा। नेक्स्ट कंपनी वो है आपका जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज। यहाँ पर कॉर्पोरेट इवेंट है राइट इशू, एक्सडेंट रिकॉर्डेड सेवंथ अक्टूबर का है, सीएमपी हंड्रेड सिक्सटी फाइव का। नेक्स्ट है आर्क फाइनेंस, यहाँ पर कॉर्पोरेट इवेंट है right issue of equity shares, ex date recorded tenth October, CMP two two rupees seventy nine पैसा का। नेक्स्ट है Harshil Agrotech, corporate event stock split हो रहा है, फेस वैल्यू दस से चेंज हो जाएगा वन में, यानी एक शेयर हो जाएगा दस शेयर आपके डीमेट अकाउंट में। एक्सडेट है रिकॉर्डेड fourteen ten two thousand twenty four, भाव चल रहा है eight eighty two rupees fifty पैसा का। अब है ये दोनों जो, जो भी राइट इशू है दोनों, उसको जरा हम लोग चेक कर लेते हैं। तो पहली कंपनी है वो आपका जियोजित फाइनेंशियल्स, इसका रिकॉर्ड डेट देखिए सेवन्थ अक्टूबर का है, last date buy share fourth October का, ये ऑलरेडी बीत चुका है। सो जो भी शेयर को चार अक्टूबर फोर्थ अक्टूबर तक खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। राइट इशू ओपन हो रहा है फिफ्टींथ अक्टूबर को, क्लोज जाएगा ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को। राइट इशू का साइज है दो सौ करोड़ का देख सकते हैं, इशू का प्राइस फिफ्टी पर शेयर का है एंड एंटाइटलमेंट रेशियो देख सकते हैं वो बताया जा रहा है। अगर आपका छह शेयर जियोजित का है उसके बदले में वन राइट इक्विटी शेयर्स के लिए आप एलिजिबल, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है जो कि आप देख सकते हैं, नाम है आपका आर्क फाइनेंस, जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया आर्क फाइनेंस। यहाँ पर देखिए जो राइट इशू है उसका जो प्राइस, इशू प्राइस है एक रुपये बीस पैसा का, एंड एंटाइटलमेंट रेशियो वो है फाइव एग्जिस्टिंग शेयर, पांच शेयर के बदले में आप फोर न्यू आर शेयर के लिए आप एलिजिबल है, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, पांच के बदले में चार। यहाँ आपको क्या ध्यान देना है कि पांच के मल्टीपल में शेयर को रखने की कोशिश कीजिएगा, तो आपको इस कॉर्पोरेट इवेंट का आपको फुल बेनिफिट मिलेगा। रिकॉर्डेड ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया टेंथ अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का। तो फ्रेंड ये था complete update regarding split, bonus, right issue, dividend and result update. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.